Hello and welcome to RLR Excel network. मैं हूं आपका दोस्त और आज की इस अमेजिंग वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप एक्सेल के अंदर दो अलग-अलग डेट्स के बीच में कैलकुलेशन कैसे कर सकते हैं। ऑलराइट, समझते हैं सबसे पहले इसको और उसके बाद फिर इसको हम करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो मेरे यहाँ पर जो है कुछ रैंडम डेट्स लिखी हुई हैं और उनके अगेंस्ट कितनी कितनी सेल्स हुई हैं इसका एक अमाउंट लिखा हुआ है। और अगर मुझसे कोई पूछता है या अगर मैं कैलकुलेट करना चाहता हूँ कि दो अलग-अलग डेट के बीच में सम कैलकुलेशन काउंट कैसे करेंगे तो उसको हम कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, ये मैं आपको सिखाऊंगा इस वीडियो में। उदाहरण के लिए यहाँ पर जो डेट लिखी हुई है वो आप देख सकते हैं कि आपकी डेट स्टार्ट हुई है 5 अप्रैल 2024 से लेकर और एंड हुई है 16 जुलाई 2024 तक। और अगर मैंने यहाँ पर कैलकुलेट करना है, सम करना है कि 1 अप्रैल 2024 से लेकर 20 अप्रैल 2024 के बीच में टोटल कितनी सेल हुई है, तो वो मैं कैसे करूँगा, इसको हम आज इस वीडियो के अंदर सीखेंगे। ऑलराइट, तो उसके लिए हम सिंपली क्या करेंगे, एक बहुत ही आसान सा एक्सेल के अंदर फॉर्मूला है सम इफ्स का फॉर्मूला, जो कि मैंने पहले भी अपनी वीडियोस के अंदर सिखाया हुआ है कि सम इफ्स जो होता है मल्टीपल कंडीशंस के बेस पर सम करने के लिए यूज किया जाता है। ऑलराइट, सो कैसे करेंगे चलिए मैं आपको सिखाता हूं। उसके लिए टाइप करेंगे is equal to sum ifs. मैंने सम इफ्स टाइप किया, उसके बाद पूछ रहा है मुझसे सम रेंज, तो सम रेंज जो है मेरी ये है, यानी कि कौन सी रेंज जहां पर आपने वैल्यूज लिखी हुई है जिनका सम मुझे करना है। तो वो मैंने बता दिया कि सी सिक्स से लेकर सी फोर्टी के बीच में जो है रेंज है जिसके अंदर डाटा मेरा है और जिसको मुझे सम करना है। इसको मैंने एफ फोर के साथ लॉक कर देना है और उसके बाद कॉमा लगा देंगे। उसके बाद मुझसे पूछा क्राइटेरिया रेंज 1, यानी कि अब मुझे आप बताइए कि आपकी कंडीशन वाली रेंज कौन सी है। अभी आपने मुझे सम रेंज पास किया था, अब कंडीशन की रेंज पास करो। तो कंडीशन की रेंज भी जो है मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, तो मैं सिंपली यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लूँगा और एफ फोर के साथ इसको लॉक कर दूंगा। उसके बाद कॉमा लगा दूंगा तो मुझसे पूछ रहा है क्राइटेरिया 1, यानी कि जो आपने कंडीशन सिलेक्ट की थी उसके, अ, रेंज के अंदर जो आपकी कंडीशन है वो कहाँ लिखी हुई है उसको आप स्पेसिफाई करो। तो कंडीशन मैंने अलग से जो है स्पेसिफाई की हुई है। अब अगर मैं यहाँ पर लिख दूंगा, डायरेक्टली सिलेक्ट कर दूंगा इसको और उसके बाद दोबारा से मैं क्राइटेरिया रेंज 2 सिलेक्ट करता हूँ। अभी मैं आपको समझाऊंगा कि ये जो है यहाँ पर आंसर नहीं आएगा और क्यों नहीं आएगा वो भी मैं आपको समझाऊंगा। कंडीशन के अंदर क्राइटेरिया रेंज 2 पूछ रहा है मुझसे, तो क्राइटेरिया रेंज 2 भी जो है मेरी यहाँ पर लिखी हुई है। मैं इसको सिंपली सिलेक्ट करके एफ फोर कर दूंगा और कॉमा कंडीशन जो 2 है, क्योंकि मुझे इस डेट से लेकर इस डेट के बीच में जो है सम करना है, तो मैंने कंडीशन को सिलेक्ट कर दिया 2 को यहाँ पर। और उसके बाद सिंपली जब मैं ब्रैकेट को क्लोज करूंगा और एंटर करूँगा तो आप देखेंगे कि आंसर मेरा आया है ज़ीरो। क्यों ज़ीरो आया है, सबसे पहले हम इसको समझते हैं। क्योंकि अभी जो मैं कंडीशन जो मैं लगा रहा हूँ वो मैं क्या लगा रहा हूँ कि मुझे जो सम चाहिए वो चाहिए 1 अप्रैल 2024 से लेकर 20 अप्रैल 2024 तक। जबकि मैंने जो यहाँ पर फॉर्मूला पास किया है उसके अंदर सिंपली लिख दिया कि E12 के अंदर जो डेट लिखी हुई है उसको और G12 के अंदर जो डेट लिखी हुई है उसका सम करो। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले तो जो है E12 के अंदर जो वैल्यू लिखी है 1 अप्रैल 2024, वो देखिए 1 अप्रैल 2024 यहाँ पर है ही नहीं। दूसरा यहाँ पर लिखा हुआ है 20 अप्रैल 2024, तो 20 अप्रैल 2024 तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन जब पहली कंडीशन ही मेरी मैच नहीं कर रही है तो दूसरी कंडीशन के लिए भी मेरा आंसर आ गया रिटर्न होकर जीरो। तो मुझे क्या करना है, चूंकि 1 अप्रैल से और 20 अप्रैल तक, यानी कि greater than and equal to 1 अप्रैल और less than and equal to 20 अप्रैल, ये मुझे कंडीशन भी तो पास करनी होगी, तभी तो मेरा सम निकल कर आएगा। क्योंकि मैंने यहाँ पर सिंपली क्या किया है, अभी मुझे मैंने डेट सिलेक्ट की हुई थी तो मैं क्या करूँगा, फॉर्मूला को एडिट करूँगा और दोबारा से फॉर्मूला लगाता हूँ ताकि आप जो है इसको समझे। अब मैं सबसे पहले तो मुझे बताना पड़ेगा कि अगर मुझे जो है इस डेट से लेकर इस डेट के बीच में जो है सम चाहिए तो कैसे मैं पास करूंगा। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले सिंपली ओपन करूंगा कोट्स, और कोट्स के अंदर greater than and equal to कौन सी डेट, मेरी ये डेट। अब मैं डायरेक्टली डेट तो सिलेक्ट नहीं कर सकता, तो मैं यहाँ पर लगाऊंगा एम परसेंट और उसके बाद लगाऊंगा ये डेट। देख रहे हैं आप, तब जाके जो है मेरी डेट पास होगी। अब उसके लिए मैं क्या करूंगा, सिंपली सबसे पहले तो यहाँ पर इज इक्वल टू लगाएंगे और यहाँ पर डेट को सिलेक्ट कर लेंगे। अब मेरी डेट जो है देखिए ये आ गई। अब चूंकि ये नंबर में आ रहा है लेकिन है तो एक्चुअल में डेट ही। अब अगर मैं इसको यहाँ पर शॉर्ट डेट में कन्वर्ट कर दूं, अब ये कन्वर्ट नहीं होगा बिकॉज क्योंकि ये मैंने डायरेक्टली पास किया हुआ है। यानी कि जो मुझे डेट एक्चुअल में मुझे लिखनी है वो इसी तरीके के फॉर्म में लिखनी होगी। जो लेस देन की जो मेरी डेट होगी वो भी इसी तरीके से कुछ होगी। इज इक्वल टू लगाऊंगा, कोट्स ओपन करके less than and equal to और उसके बाद में ये वाली डेट, ये वाली डेट में जब पास करूंगा तभी तो आंसर आएगा, यानी कि greater than equal to first April, less than and equal to twenty April. अब यही चीज मुझे जो है फॉर्मूले के अंदर पास करनी होगी। तो या तो आप डायरेक्टली इसको F2 करके यहाँ पर फॉर्मूले के अंदर पास कर सकते हैं, यदि आपको नहीं समझ में आता तो आप सिंपली भी स्टार्ट कर सकते हैं दोबारा से भी। तो मैं इसी फॉर्मूले को एडिट करके जो है यहाँ पर पास करता हूँ। यहाँ सिंपली हम करेंगे कोट्स को ओपन और greater than and equal to quotes close और यहाँ पर एम परसेंट लगा देंगे। देख सकते हैं सिंपली यहाँ के लिए भी हम यही करेंगे, कोट्स ओपन करेंगे, less than and equal to और सिंपली एम परसेंट। उसके बाद आप यहाँ पर इसको एंटर कर देंगे तो आपका जो आंसर है वो आ जाएगा। आप इसको मैनुअली भी सम करके देख सकते हैं। जैसे अभी मुझे 1 अप्रैल 2024 से 20 अप्रैल 2024, तो यहाँ पर 5 अप्रैल 2024 है, तो मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगा ये इतनी डेट, ये। अब यहाँ पर, यहाँ पर सम आप देख सकते हैं, सम जो आ रहा है आपका पंद्रह हज़ार दो सौ तेईस आ रहा है, जबकि हमारा जो फॉर्मूला लेकर आया है यहाँ पर सम वो कुछ और लेकर आया है। अब देखते हैं कि कैसे ये गलत लेकर आया है। Greater than and equal to M percent E twelve less than and equal to M percent G twelve E twelve and G twelve. एक अप्रैल 2024, 20 अप्रैल 2024। हम एक बार फॉर्मूले को दोबारा ही लिख देते हैं। ऑल्ट्रेशन में अक्सर गलतियां होने की संभावना होती है, इसलिए आप सिंपली दोबारा से इस फॉर्मूले को स्टार्ट करते हैं। सम रेंज में हमने पास कर दिया इस रेंज को, F4 के साथ लॉक कर दिया। क्राइटेरिया रेंज के वन के अंदर हमने अपनी इस कंडीशन को पास किया, F4 के साथ लॉक किया, कॉमा। अब हमें सबसे पहले अपनी कंडीशन देनी है, तो कोट्स को ओपन करेंगे, greater than and equal to quotes close M percent और ये मेरी first date, comma criteria range two, तो क्राइटेरिया रेंज टू मेरे यहाँ है, F4 के साथ लॉक करेंगे, कॉमा कंडीशन टू में कोट्स ओपन करेंगे, less than and equal to this date, और इसको हम यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, एंटर कर देंगे। तो अब यहाँ पर आ गया बाईस हज़ार छः सौ चौवालीस, यानी कि कैलकुलेशन के अनुसार तो हमारा डाटा जो है बिल्कुल सही आया है। तो गड़बड़ी कहाँ हुई है देख लेते हैं एक बार दोबारा से। पंद्रह हज़ार दो सौ तैंतीस आ रहा है, तेईस आ रहा है, यहाँ पर बाईस हज़ार छः सौ चौवालीस आ रहा है। एक बार फिल्टर लगा के देखें। हम यहाँ पर अप्रैल, अप्रैल को सिलेक्ट करते हैं और इसको हम हटा देते हैं। अब हम सिलेक्ट करते हैं बाईस हज़ार छः सौ चौवालीस। अब देखते हैं कि ये गड़बड़ी कैसे हो रही थी। अगर आप अभी यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो कुछ डेट देखिए, यहाँ पर कुछ नीचे भी डेट्स हैं, देख रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, उसके बाद तेईस अप्रैल, छब्बीस अप्रैल, उनतीस पाँच, उसके बाद देखिए यहाँ पर पाँच अप्रैल भी है, देख रहे हैं। इसलिए जो है डायरेक्टली नीचे दिखा रहा था। अगर हम नीचे चलते हैं तो और देखते हैं, यहाँ पर देखिए पाँच अप्रैल एक और बार है, और देखते हैं, देखिए पाँच अप्रैल एक और बार है, देख रहे हैं। इसीलिए जो है आपका डायरेक्टली आप हम सिंपली जो है इतना सिलेक्ट कर रहे थे, जबकि अप्रैल का जो डेटा है वो तो नीचे भी लिखा हुआ है, और फिल्टर लगाने से जो है हमें सारा का सारा डेटा मिल गया। दोबारा से एक बार देख लेते हैं, अप्रैल के डेटा को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से जो है तेईस, छब्बीस और उनतीस को हटा देते हैं क्योंकि हमारा एक से बीस के बीच का डेटा है। ये देखिए जो नीचे के अप्रैल का डेटा था उसको हम स्किप कर रहे थे, इसलिए जो है हमें दिख नहीं रहा था। अब देखिए आप यहाँ पर बाईस हज़ार छः सौ चवालीस और जो आपका एक्चुअल डेटा आया है फॉर्मूले के हिसाब से बाईस हज़ार छः सौ चवालीस। ऑलराइट, सो इस तरीके से अगर आपके पास दो डेट गिवन है, दी हुई हैं, तो उनके बीच में भी आप सम करके कंडीशन लगा के कैलकुलेशन कर सकते हैं। सो आई होप कि आज की जो वीडियो है वो आपको पसंद आई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आगे की वीडियोस के अंदर मैं आपको और भी बहुत कुछ सिखाऊंगा। ऑलराइट, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय।